कमेंट आया था, उसकी रिप्लाई मुझे करनी थी। मैंने पिछले किसी व्लॉग में शेयर किया था कि मैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रही थी और मैं प्राइवेट जॉब नहीं कर सकती हूँ, तो इसी पे उनकी क्वेरी थी। घर में कोई आ गया या कोई बीमार पड़ा तो पहले मुझे ही उसको अटेंड करना पड़ता है, लेकिन एक सेटिस्फेक्शन होता है कि या तो मैं या तो तुम। देखिए माइंडसेट होता है, जब हम गवर्नमेंट जॉब करते हैं हम जानते हैं कि इस जॉब सुबह के लगभग 6:35 या 40 हो रहे होंगे, बच्चे अभी तुरंत निकले हैं स्कूल के लिए।
को हम छोड़ नहीं सकते।
उन लोगों को भेजने के बाद आज मैं अपने लॉन एरिया के इस गार्डन को देखने लगी हूँ, क्योंकि बहुत टाइम के बाद मैं इनको समय दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैं सारे पौधों को एक बार घूम करके देखती हूँ किसमें क्या प्रॉब्लम चल रही है, उसके बाद इस पे आधे एक घंटे में वर्क करूँगी, क्योंकि बहुत टाइम से ये छूटे हुए हैं। पानी भी बहुत मुश्किल से इसको दे पा रहे थे हम लोग, कभी मैं देती थी कभी तन्वी दे देती थी। तो इस तरह से देखभाल भी कम हो गई थी इस टाइम में। कुछ पौधे सूखने जैसे हो रहे थे, साथ ही पौधों की पत्तियां पीली हो रही थी और कुछ सूख भी रही थी। तो मैं फटाफट से लग गई हूँ, अब इनकी सारी पीली पत्तियों को हटाऊंगी, साथ ही जो सूखी पत्तियां हैं ना, जैसे देखिए ये मनी प्लांट में भी कुछ पत्तियां ऐसे टूट करके सूख गई हैं, तो इनको साफ करूंगी। पौधे जब साफ सुथरे हो जाते हैं तो वे हेल्दी भी दिखते हैं, हरे भरे दिखते हैं और ग्रोथ भी अच्छी होने लगती है। हालांकि अब ये सारे पौधे डॉर्मेंट हो जाएंगे, मतलब ये सोने जाएंगे, अब सर्दियों में इनमें ग्रोथ रुक जाएगी, बहुत कम ग्रोथ होती है। इस टाइम में हम इनमें कंपोस्ट भी अब नहीं डालेंगे, सिर्फ पानी का ध्यान देंगे। तो अब इन पौधों की केयर थोड़ा कम हो जाएगी, क्योंकि सर्दियों में अब यहाँ पे धूप भी कम आती है तो पानी कम ही देना होगा। सप्ताह में एक बार पानी दे देंगे तब भी ये पूरे सप्ताह चलते रहेंगे। So hello, welcome to another vlog. कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी भी व्यस्त होंगे, मस्त होंगे, फेस्टिवल एंजॉय कर रहे होंगे। हमने भी फेस्टिवल तो एंजॉय कर लिया, करवा चौथ भी मना लिया है। अब हम दिवाली की सफाई में लगेंगे, तो मैंने सोचा चलो गार्डन से ही शुरू करते हैं। अगर वीडियो जरा भी अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों में अपने शेयर करिएगा। तो चलिए ये सारे काम तो होते रहेंगे, करती भी रहूंगी, साथ में आपके साथ ना एक चीज शेयर करनी है। एक कमेंट आया था, उसकी रिप्लाई मुझे करनी थी, तो मैंने सोचा कि उनको वहां पे मैं रिप्लाई नहीं करूंगी, कमेंट में जाकर के मैं एक वीडियो के थ्रू उनको रिप्लाई करना चाहती हूँ। जैसे मैंने पिछले किसी व्लॉग में शेयर किया था कि मैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रही थी और मैं प्राइवेट जॉब नहीं कर सकती हूँ, तो इसी पे उनकी क्वेरी थी कि आप जब गवर्नमेंट जॉब कर सकती हैं तो आप प्राइवेट जॉब क्यों नहीं कर सकती हैं। तो उसी की रिप्लाई मैं करना चाहती हूँ, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें थी जिसको मुझे बताना था आप लोगों को, क्योंकि जब भी किसी के मन में कोई डाउट होना तो उसको क्लियर करना जरूरी होता है। ये एक जेन्युइन क्वेश्चन है कि आप अगर जॉब कर सकती हैं तो प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब क्या होता है। तो देखिए सबसे पहली बात जो है वो प्रायोरिटी की बात होती है कि हमें प्रायोरिटी किस चीज़ को देनी है। तो मैं अपनी बात करूं तो मुझे मेरी फैमिली को प्रायोरिटी देना जरूरी है, क्योंकि मेरे हस्बैंड जॉब में हैं, वो अच्छी जॉब करते हैं, तो हमें खाने पहनने की कोई तकलीफ नहीं है।
पहली तो बात ये हो गई और अगर मैं प्राइवेट जॉब करती हूँ तो मेरी पूरी जो फैमिली है ना, वो सब स्ट्रगल करेगी क्योंकि मेरे घर में घर सँभालने वाली सिर्फ़ मैं ही हूँ, जो कि अंदर-बाहर हर तरह से बच्चों का स्कूल, बच्चों की फ़ीस, बच्चों का पीटीएम सब कुछ मुझे ही अटेंड करना होता है। क्योंकि जो हस्बैंड है मेरे वो सुपर बिज़ी रहते हैं, समय मिल गया तो वो सब कुछ हैंडल करते हैं जब फ्री होते हैं तो। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि स्कूल में बच्चों के बहुत ज़रूरी काम होता है और उनकी मीटिंग रहती है तो वो नहीं जा पाते हैं। वो सारी चीज़ें मुझे ही हैंडल करना होता है। घर में कोई आ गया या कोई बीमार पड़ा तो पहले मुझे ही उसको अटेंड करना पड़ता है। मेरी ही पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि मैं हॉस्पिटल जाऊँ, डॉक्टर को दिखा लूँ। अगर नॉर्मल भी कंडीशन है तब भी, रेयर है तब भी। तो जैसे ही फिर उनको समय मिलता है तो वो आते हैं समय निकाल करके, लेकिन जो फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना, वो मेरी होती है। इसका रीज़न ये भी है कि मैं चीज़ों को हैंडल कर लेती हूँ। अगर मैं नहीं कर पाती, मुझे नहीं आइडिया होता, मैं स्कूटी चलाना नहीं जानती, तो इन सब कंडीशन में ऐसा नहीं है कि वो हैंडल नहीं करते, लेकिन एक सैटिस्फैक्शन होता है कि या तो मैं या तो तुम, इन दोनों में से कोई एक है घर में, तो घर हमारा सेफ है। तो ये मैंने बताया आपको, इसके बाद आपके मन में तुरंत ही ये क्वेश्चन आएगा, तो क्या गवर्नमेंट जॉब मैं करने लगूँगी, तो फिर मुझे भी तो समय नहीं मिलेगा, फिर फैमिली की प्रायोरिटी क्या होगी? देखिए माइंडसेट होता है, जब हम गवर्नमेंट जॉब करते हैं, हम जानते हैं कि इस जॉब को हम छोड़ नहीं सकते हैं, हमें मेहनत से मिली है और इसमें सिक्योरिटी ज़्यादा है। तो हम किसी को लगाएँगे, किसी भी तरह से इस चीज़ को दिमाग में सेट कर लेंगे कि हाँ, हम दोनों लोग बिज़ी हैं, तो उस व्यवस्था को हमें किसी भी तरह से करना है या किसी एक को छुट्टी लेनी पड़ेगी। ठीक है, वहाँ पे सही है, लेकिन अगर हम प्राइवेट जॉब करते हैं, आप समझ सकते हैं प्राइवेट जॉब में मुश्किल से 10 से 15 हज़ार रुपए मिलेंगे या मैक्सिमम मैं 25,000 तक कमा सकती हूँ। तो दिमाग में ये चीज़ सेट है कि मैं इस जॉब को छोड़ कर के दूसरी जॉब भी कर सकती हूँ। तो आप सोचिए कि फैमिली में अगर किसी भी तरह का प्रेशर आया, तो जॉब किसको छोड़ने के लिए कहा जाएगा? ज़ाहिर-सी बात है जो प्राइवेट जॉब में है, क्योंकि वहाँ सिक्योरिटी कम है, हम सेफ नहीं है उतना, तो इस वजह से मैं प्राइवेट जॉब में नहीं जाना चाहती हूँ, क्योंकि बार-बार जॉब करना, फिर छोड़ना या दूसरी जॉब पकड़ना, ये मेरे बस की बात नहीं है। और एक बार मैंने ट्राई किया था, दोनों बच्चे बीमार पड़ गए थे, जिसकी वजह से मुझे जॉब छोड़नी पड़ी थी, कुछ तो ये भी डर है। और उस घटना के बाद ना अब मेरी हिम्मत नहीं होती है कि मैं प्राइवेट जॉब जॉइन करूँ। हालाँकि बच्चे भी बड़े हो गए हैं, वो भी बोलते हैं कि आप जो है जॉब करिए, आपको करना चाहिए। लेकिन मैंने यूट्यूब पे अपना जो तामझाम फैला रखा है, अब मैं इसी को कंटिन्यू करना चाहती हूँ। आगे मैंने तैयारी भी छोड़ रखी है। वो अलग बात है कि फॉर्म वगैरह निकलेंगे तो शायद भरूँ, एग्ज़ाम भी दूँ, बट अब उतना मन नहीं लगता है उन सब चीज़ों में। अब यहाँ पे मैं एंगेज भी रहती हूँ, यहाँ पे अपने घर का काम भी देखती हूँ और साथ में आप सबके साथ अपनी बातें भी शेयर करती हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है।
गवर्नमेंट जॉब हो गई होती तो बात अलग होती, वहाँ पे हम सेफ रहते, सिक्योर रहते, सबको पता है कि दोनों जॉब में क्या फ़र्क होता है। तो बस ये रीज़न है, ये मेरे फैमिली की कंडीशन है जिसकी वजह से मैं प्राइवेट जॉब ज्वाइन नहीं कर रही हूँ और ये मेरा खुद का फैसला है। फैमिली की तरफ से देखा जाए तो हस्बैंड और बच्चे दोनों लोग हमेशा कहते हैं कि मुझे स्कूल ज्वाइन कर लेना चाहिए, किसी स्कूल में टीचिंग करना चाहिए, क्योंकि मैं पहले भी टीचिंग कर चुकी हूँ, मुझे काफ़ी उसका एक्सपीरियंस है। और हमारे यूपी गवर्नमेंट में एक प्राइमरी टीचर या टीजीटी टीचर के लिए जितनी भी क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है वो सारी क्वालिफिकेशन मेरे पास है। जैसे मैं साइंस की स्टूडेंट रही हूँ तो मेरा एमएससी कंप्लीट है, इसके बाद मैंने बीएड किया और इसके बाद यूपी टेट कई बार मैंने निकाला है, दोनों ही लेवल, प्राइमरी लेवल और टीजीटी लेवल, इसके अलावा सीटेट का दोनों लेवल मैंने निकाला हुआ है। तो इस तरह से किसी भी स्कूल को ज्वाइन करने के लिए वो सारी क्वालिफिकेशन है और मैंने जब भी ट्राई किया है किसी भी स्कूल में तो मेरा सिलेक्शन हो जाता है, क्योंकि जो भी क्राइटेरिया है वो मैं पूरा कर लेती हूँ। तो इस चीज़ का बिल्कुल भी डर नहीं है कि मैं अगर किसी स्कूल को ज्वाइन करना चाहती हूँ तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन बस कंडीशन ऐसी है कि नहीं कर सकते हैं। हस्बैंड इस बात से नाराज भी रहते हैं कि जा करके मुझे ज्वाइन कर लेना चाहिए और मैं क्यों नहीं कर रही हूँ, जबकि मेरा जो फैसला है वो अभी तक तो यही है। यही सारा रीजन है जिसकी वजह से मैं प्राइवेट जॉब में नहीं जा रही हूँ। होप आप लोगों को रिप्लाई मिल गया होगा जिन्होंने भी ये डाउट मुझसे पूछा था कि मैं यूट्यूब के थ्रू ही काम करना चाहती हूँ, जिससे कि मैं अपनी फैमिली की भी देख रेख कर सकूँ। एक इंसान बिजी हो तो एक इंसान को फ्री होना चाहिए, क्योंकि नहीं तो जो फैमिली है ना वो डिसबैलेंस हो जाती है। अगर स्टार्टिंग से बच्चे छोटे थे तभी से अगर मैं गवर्नमेंट जॉब में चली जाती तो देखिए सब कुछ मैनेज हो जाता। मुझे भी पता है मेरे आसपास मेरी फैमिली में भी दोनों लोग हैं ऐसे कपल जो कि जॉब करते हैं, मैं सबको देख भी रही हूँ, सबकी फैमिली अच्छे से चल भी रही है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं हो पाता है, लेकिन मेरी जो कंडीशन है वो सेट हो चुकी है काफी टाइम से, लंबे समय से मैं घर को देख रही हूँ, बच्चों को देख रही हूँ, तो अब एक रूटीन भी बन चुका है, उस रूटीन से बाहर निकलने में डर भी लगता है। फिर भी एक बार आप लोग मुझे सजेस्ट जरूर करिएगा कि आपके हिसाब से मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे ये सारे काम छोड़ करके एक बार ट्राई और करना चाहिए, शायद तब कंडीशन संभल जाए, क्योंकि बच्चे बड़े हैं तो हो सकता है वो चीज़ों को संभाल लें अब, लेकिन मुझे नहीं लगता है क्योंकि अभी तो पीक टाइम है, क्योंकि अब ग्रोइंग किड्स हैं तो उनको माँ बाप में से किसी एक की ज़रूरत ज़्यादा होती है इस टाइम में, बच्चों को सजेस्ट भी करने की ज़रूरत पड़ती है, तो फिर भी आप लोग एक बार सजेस्ट ज़रूर करिएगा मुझे। तो देखिए मैं नीचे सारे काम निपटा करके आज ज़्यादा मैंने नीचे नहीं किया क्योंकि बहुत काम नहीं था, तो इसलिए टेरेस पे आ गई थी और यहाँ पे मैंने अपने गुलदाउदी के बचे हुए पौधों को ठीक किया और उसके बाद फिर नीचे चली गई थी। दिन भर जो काम था वो हुआ और शाम को फिर से मैं आ गई हूँ क्योंकि मैंने शाम को क्लीनिंग के लिए बुलाया था, जो रूटीन क्लीनिंग होती है सप्ताह में एक बार मैं यहाँ झाड़ू वगैरह लगवाती हूँ जो, तो उसके लिए तो बस यहाँ पे सफाई करवा रही हूँ और देख भी रही हूँ कि किसमें पानी की ज़रूरत है, किस पौधे में और क्या ही ज़रूरत है। तो अब ऊपर ज़्यादा टाइम देने का समय आ गया है क्योंकि अब विंटर शुरू हो गया है, तो यहाँ कुछ विंटर के फूल वगैरह भी मुझे लगाने हैं। और देखिए बच्ची को बुलाया है, ये क्लीनिंग कर देती है, झाड़ू पूरे टेरेस पे एक बार लगा देती है, गमलों वगैरह को हटा करके तो साफ हो जाता है। अब इसके बाद दिवाली की सफाई करेंगे। अभी तो ये हल्के फुल्के काम चल रहे हैं, अच्छे से थोड़ा सा मैं सोच रही हूँ कुछ चेंज भी करूँ गार्डन में, तो जो भी होगा आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर मैंने यहाँ पे पानी लगा दिया था जहां जहां जरूरत थी। और ये मेरा आम का जो पौधा मैंने लगाया था ना, अब इसमें देखिए इस टाइम में मोर लग रहा है और पता नहीं फल भी आएगा कि क्या। तो यहाँ सूख गया था सब कुछ, तो मैंने सोचा पानी लगा देती हूँ, तो अलग-अलग जगह पे पाइप लगा दूंगी और यहाँ पे अच्छे से सारा झाड़ू लग जाएगा तो ये साफ हो जाएगा। एक सप्ताह तक साफ रहता है, फिर धीरे-धीरे पत्तियां झड़ते-झड़ते इस तरह से गंदगी हो जाती है एक सप्ताह में। तो इसलिए सप्ताह में एक बार जरूर झाड़ू लगवाने की कोशिश करती हूँ यहाँ पे, ताकि ये साफ सुथरा दिखता रहे। और दिवाली में तो खूब अच्छे से सफाई करवाऊंगी, पूरे टेरेस की, पूरे गार्डन की, सीढ़ियों की, इसके अलावा बाहर एरिया की सब धुलाई भी होगी। तो फिर उसके बाद ब्लॉग आएगा तो आपके साथ शेयर करेंगे। अब जो है दिवाली की सफाई शुरू हो गई है, तो हम लोग भी अब दिवाली की सफाई में लगने वाले हैं, तो जल्द ही आपके साथ सब कुछ शेयर करेंगे। नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलते हैं। होप आज का ब्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा आपको। ब्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ये पौधा जो मेरा सूख रहा था इसको देखिए मैं कटिंग कर देती हूँ और इसमें ग्रोथ शुरू हो गई है, तो ये संभल गया है। तो मैं इसका प्रूफ आपको दिखाऊंगी किसी नेक्स्ट वीडियो में। देखिए एकदम सूखा सा लग रहा था ना, लेकिन अब ये पौधा संभल गया है और इसमें नई ग्रोथ होने लगी है, इसलिए मैंने इसको कटिंग किया था। कटिंग करने के बाद इसमें अच्छी ग्रोथ होने लगी है। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए thank you, bye bye.